प्राइवेट कंपनियों में ग्रुप सी व डी की बहालियों में 100% आरक्षण कन्नड़ भाषी स्थानीय लोगों का होगा। कर्नाटक मंत्रिमंडल ने इस सप्ताह के पहले दिन विवादास्पद फैसला लिया है। कर्नाटक सरकार ने प्राइवेट कारखानों और कंपनियों के लिए आरक्षण संबंधी प्रावधान किया है। कर्नाटक सरकार के विधेयक को विवादास्पद माना जा रहा है। खुद कर्नाटक मंत्रिमंडल के अंदर इस विधेयक को लेकर विवाद बना हुआ है। मुख्यमंत्री siddharamaya ने मंत्रिमंडल के फैसले के एक दिन बाद सोमवार को एक्स पर ट्वीट करके कहा है कि प्राइवेट कंपनियों में ग्रुप सी व डी की बहालियों में 100% आरक्षण कन्नड़ भाषी स्थानीय लोगों का होगा। कन्नड़ लिखना, पढ़ना और बोलना आना ज़रूरी होगा। जन्म से ही जो कर्नाटक का है या 15 सालों से कर्नाटक में रह रहा है, इस व्यक्ति को प्राइवेट कंपनियों में नौकरी दी जा सकेगी। नौकरियां और पढ़ाई के लिए स्थानीय लोगों के पक्ष में डोमिसाइल नीति बनाने में अनेक राज्य बारी बारी से सामने आ रहे हैं। कर्नाटक की नौकरियों में राज्य के बाहर के अनेक लोग प्रतियोगिता परीक्षा पास करके आते हैं। कर्नाटक में कई IT sector में नए तरह के कई रोजगार के क्षेत्र खुले भी हैं। कर्नाटक सरकार कन्नड़ भाषी स्थानीय लोगों के लिए राज्य में नौकरी की गारंटी करना चाहती है। यह अध्यादेश यदि पारित हो जाता है तब मैनेजर स्तर की बहालियों को प्राइवेट कंपनियां 50 से 75% तक स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित रखेंगी। यह अध्यादेश राज्यपाल की मंजूरी के बाद लागू हो सकेगा। कानून बनाने की प्रक्रिया में राष्ट्रपति से भी यानी कि केंद्र सरकार से अनुमति की आवश्यकता होगी। हालांकि यह विधेयक असेंबली में जाए, वहां से पारित हो और इसके बाद राष्ट्रपति से सहमति मिल जाए, इसके पहले खुद कर्नाटक मंत्रिमंडल के लोगों में विवाद पैदा हो रहा है। देखा गया है कि मंगलवार को मुख्यमंत्री ने एक्स पर ट्वीट किया था और फिर दूसरे दिन ही इसे वहां से हटा लिया। कर्नाटक के उद्योग मंत्री ने इस बारे में बताया जो 100% आरक्षण की बात नहीं करती है, परंतु ज़्यादातर सीट कर्नाटक भाषी और यहाँ रहने वाले कर्नाटकी डोमिसाइल के लिए सुरक्षित करने की बात कही है। संघीय ढांचे में जिस तरह की राष्ट्रीय एकता रही है, उसे कर्नाटक के इस reservation पॉलिसी से गहरा सदमा लगा है। इसका व्यापक विरोध हो रहा है।